दोस्तों, यदि आपने भी इंटर एडमिशन के लिए फॉर्म भरा है और फॉर्म भरने के दौरान आपको कुछ गलतियां हो चुकी है, उस गलतियां को आप कैसे सुधार कर सकते हैं जिसकी पूरी जानकारी इस video में बताई जाएगी। क्योंकि हम आपको पूरी जानकारी लाइव दिखाएंगे कि क्या-क्या डिटेल आपको अपडेट करने का यहाँ पर मौका दिया जा रहा है और क्या अपडेट आप कर सकते हैं। देखिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने कमेंट किए थे कि सर मेरा डेट ऑफ बर्थ गलत हो चुका है, काफ़ी सारे स्टूडेंट का फ़ोटो गलत हो चुका है। ये जो भी आपको कॉमन से समस्या है, ये मुख्य रूप से दो बड़ी मिस्टेक है। किनका ये डेट ऑफ बर्थ गलत है, फ़ोटो गलत है। किसी का कहना है कि सर हमने जो कॉलेज दिया है उस कॉलेज को चाहते हैं चेंज करना, या हमने साइंस ले लिया है हम चाहते हैं आर्ट लेना, तो कैसे ये सभी काम को करना है पूरी जानकारी बताएंगे। यहाँ पर आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने फॉर्म भरते समय सही जानकारी दिया था और लास्ट में आपको गलत जानकारी दे रही है तो उसके लिए भी घबराना नहीं है, उसका सारा सोल्यूशन हम आपको इस video में बताएंगे। video अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आप तक मिलती रहे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली सारी अपडेट की जो भी जानकारी होगी आपको मिल पाएगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं कि कैसे इंटर एडमिशन का जो फॉर्म है उसे कैसे सुधार करना है। इंटर एडमिशन फॉर्म में अगर आपको किसी भी प्रकार के सुधार करना है तो सबसे पहले गूगल ओपन करेंगे। गूगल में सर्च करना है Online Update STM। जैसे ही इतना लिखते हैं आपके सामने फर्स्ट Website आता है online update S T M dot in का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा Bihar inter admission online apply 2023, जिस वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, काफ़ी सारे लिंक मिलेंगे और इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में आपको आना है। यहाँ पर आप देखेंगे डायरेक्ट एक ऑप्शन लॉगिन का मिलता है, इस लॉगिन वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर होगा, जो आपका ऑनलाइन आवेदन करते समय आपने डाला होगा वो आपको मिलेगा। पासवर्ड आपको डालना है। ये यूजर आईडी पासवर्ड जो है आपके नंबर पर मिल जाता है, वही वाला डालना है, जो कि आप इस प्रकार देख पाएंगे। यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर हो जाता है, यूजर आईडी होता है, पासवर्ड आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, वही मोबाइल नंबर डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पर आपको लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करना है। देखिए पासवर्ड नहीं पता है, आप यहाँ से फॉरगेट कर लीजिएगा। फॉरगेट वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, मोबाइल नंबर और गेट ओटीपी पे क्लिक करके ओटीपी अनवा कर इसको आप फॉरगेट कर कर लॉगिन करेंगे। देखिए एप्लीकेशन नंबर भी नहीं पता है तो इसके लिए video आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिएगा एप्लीकेशन नंबर आप कैसे पता कर सकते हैं। अब देखिए जैसे ही आप लॉगिन करते हैं आपके सामने जो आपने फॉर्म को भरा होगा कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म जो कि 23 से 25 के लिए होगा, इसमें आपकी सभी जानकारी मिल जाती है। अब इस जानकारी में आपको सभी डिटेल को एक बार ज़रूर चेक कर लेना है, क्योंकि वहाँ पर कोई प्रीव्यू आपको नहीं दिया जा रहा है। और इस बार जो है पोर्टल में भी बदलाव की गई है, हर ऑप्शन को अब जो है अलग ढंगों से दे दी गई। जैसे यहाँ पर आपका जो भी डिटेल है ये स्टूडेंट का इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर आपने जो कॉलेज चुना था उसका इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट लेना है तो यहाँ से ले सकते हैं, पेमेंट आप यहाँ से कर सकते हैं और पेमेंट का जो हिस्ट्री है आप यहाँ से देख सकते हैं। साथ ही साथ कोई समस्या हो रही तो कॉन्टैक्ट अस का भी ऑप्शन है, यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो समझने वाली बात है, यहाँ पर मुख्य रूप से जो काफ़ी सारे स्टूडेंट का समस्या ये हो रहा है, जैसे उनका जो फोटो डाला है वो फोटो किसी और का आ रहा है, डेट ऑफ बर्थ कोई और आ जा रहा है, एक दिन घटा बढ़ा कर दे दिया जा रहा है, ये समस्या हो रही है। तो अब यहाँ पर देखेंगे ना कि फ़ोटो आपका जो है यहाँ पर कहीं भी आपको एडिट का कोई ऑप्शन नहीं ऐड किया गया है, नहीं आपका डेट ऑफ बर्थ में कहीं पर भी एडिट का ऑप्शन दिया गया है। मतलब कि ये डिटेल जो है, जो आपका इन्फॉर्मेशन है, जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त डाल दिया, उसको आप चाह कर भी एडिट नहीं कर सकते। अब कहेंगे कि सर कैसे होगा, फिर मेरा डेट ऑफ बर्थ गलत है, फ़ोटो गलत है, तो हम क्या करें। यहाँ पर आपको घबराना नहीं है। अगर मान लीजिए आपने फॉर्म भरते समय बिल्कुल सही डेट ऑफ बर्थ डाला है, अभी कुछ और दिखा रहा है, तो ये आपका कोई समस्या नहीं है। ये क्या है कि सर्वर इनका इतना ज़्यादा ही घटिया बोल सकते हैं, इतना घटिया सर्वर किसी बोर्ड का नहीं होता है बिहार बोर्ड के अलावा, जिस कारण से डाल आप कुछ और है लेकिन यहाँ कुछ और शो करता तो ये सही हो जाएगा। इनका सर्वर जैसे ही सही होगा, इनके द्वारा वर्क हो रही है, लगातार सर्वर डाउन अप हो रही है, तो ये आपको, ये जो आपका डेट ऑफ बर्थ ओरिजिनल अगर आपने सही डाला था तो बिल्कुल वो सही हो जाएगा, आपको कहीं परेशान होने की ज़रूरत नहीं। फोटो अगर आपने सही अपलोड किया था, कोई और आ रहा है तो आपको घबराना नहीं है, एक परसेंट भी नहीं घबराना, ये सही हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। देखिए जानकारी आपको क्या अपडेट इनके द्वारा बोला जा रहा है कि क्या आप अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए सेलेक्टेड जो आपने कॉलेज चुना था, जो स्ट्रीम चुना था, जो कैंडिडेट चाह रहे हैं कि स्ट्रीम हम बदलना, तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर कैसे ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पर एक ऑप्शन आप देख रहे हैं ना, एडिट सिलेक्शन कॉलेज का मिल रहा है। इसी प्रकार जो है यहाँ पर भी इनको ऑप्शन देना चाहिए था पर्सनल इन्फॉर्मेशन में एडिट करने का, क्योंकि बच्चा अभी तक पेमेंट नहीं किया है, उनको भी ये जो एडिट करने का मौका है वो नहीं दिया जा रहा है। अब देखिए एडिट आप चाहे तो जो कैंडिडेट साइंस ले लिए, आर्ट करना चाहते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं, इसको आप डिलीट कर लीजिए और फिर नए ढंग से जो भी ज़िला में कॉलेज चुनना चाहता है उसको चुने और यहाँ से आप स्ट्रीम को चुन सकते हैं और इसको ऐड कर सकते हैं। और नीचे में ऑप्शन मिलता है please click here to submit form, इस पर क्लिक करेंगे, आपका जो कॉलेज है और साथ ही साथ जो आपका स्ट्रीम है इसको आप बिल्कुल अपडेट कर सकते हैं अगर आपने पेमेंट नहीं किया है तो, या आपने पेमेंट भी कर दिया फिर भी आप इसको अपडेट कर सकते हैं।
अब बहुत सारे स्टूडेंट का जब फॉर्म गलत हुआ है वो क्या कर रहे हैं, दोबारा जा रहे हैं रजिस्ट्रेशन करने, तो उनके साथ इस प्रकार एरर आ रहा है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो पहले से ही हो चुका है, आप दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते, आप फॉरगेट कर सकते हैं। तो आपको भी ये एरर आएगा, आपको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है। गलती अगर आपसे हुई है, अगर आपने जानबूझकर गलती नहीं किया तो घबराइए नहीं। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या है, कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म। इसका क्या मतलब है, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपने डिटेल डाला है उसी का एक बार प्रीव्यू आता है, उस प्रीव्यू में आपको सभी जानकारी देखना है और यहाँ से इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब पेमेंट अगर करना है तो यहाँ पर ऑप्शन मिलता है पेमेंट इन्फॉर्मेशन, जिस पर क्लिक करना है। आपके सामने पेमेंट के लिए यहाँ पर पूरा डिटेल आता है। पेमेंट आप जिस भी माध्यम से करना चाहते हैं, एक ही माध्यम है एक्सिस बैंक का, जिस पर आप क्लिक करेंगे और नीचे में एक ऑप्शन मिलता है आवेदन शुल्क जमा करें, जिस पर क्लिक करेंगे। अगर आपने इससे पहले पेमेंट किया था तो पेमेंट का जो स्टेटस है उसको भी आप चेक कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर रिडायरेक्ट करता है, इसका जो भी टर्म एंड कंडीशन है जिसको आपको आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन है, पे एक्सिस बैंक रिटेलर, अगर आपको एक्सिस बैंक से ही करना तो इसको करें, अगर आपको अदर बैंक का आपके पास कार्ड है कुछ भी है तो आप अदर बैंक को चुने और यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। अगला जो ऑप्शन यहाँ पर मिलता है आपका पेमेंट हिस्ट्री का, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से देख पाएंगे कि आपने जो पेमेंट किया है वो पेमेंट का क्या स्टेटस है, कितने बार आपका पेमेंट हुआ है, वो पूरी जानकारी मिलती है। जैसे अभी देख पाएंगे पेमेंट आपका पेंडिंग है, पेंडिंग होगा तो आपको परेशान नहीं होना है, इंतजार करना 24 से 48 घंटा। और यहाँ से इसका जो स्टेटस है इस पर क्लिक करके आप बार-बार चेक करते रहिएगा कि पेमेंट आपका सक्सेस हुआ है या नहीं हुआ है। अब इस सर्वर में थोड़ा सा एरर है जिस कारण से आप पेमेंट नहीं करें, वही आपके लिए बेनिफिट होगा, पेमेंट फंस सकता है आपके साथ। तो इस प्रकार हमने आपको पूरी जानकारी बता दिया कि कैसे क्या अपडेट आपको करना है। अब आइए और भी जानकारी आपको बताते हैं। दोस्तों अभी आपने देखा हमने कंप्लीट प्रोसेस बताया इंटर एडमिशन में जो आपकी फॉर्म भरने में गलतियां हुई है उसमें क्या-क्या आप सुधार कर सकते हैं और क्या नहीं सुधार कर सकते हैं। साथ ही साथ जिन कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ और फोटो सही डालने के बाद भी गलत आ चुका है तो आपको घबराना नहीं है, ये सर्वर का एक एरर है। जैसे ही ये शट आउट होगा फिर आप कुछ दिन बाद जब आप लॉगिन करेंगे तो फिर वही आपका जो ओरिजिनल फोटो था, ओरिजिनल डेट ऑफ बर्थ था, वो आपको आ जाएगा। उससे भी आपको नहीं होता तो ज़्यादा परेशान आपको होने की आवश्यकता नहीं है। देखिए आपका जब अलॉटमेंट लेटर आएगा उस समय आपको क्या करना है कि जब आप जिस भी कॉलेज में आप दाखिला करवाने जाएंगे उस कॉलेज में जाकर आपको जब नामांकन लेंगे उस समय आपको बोलना है कि सर मेरे मार्कशीट पे कुछ और है, इस पे कुछ और हो चुका है, मेरे मार्कशीट के अनुसार आप एडमिशन कर दीजिए। तो उनके द्वारा आपके मार्कशीट के अनुसार ही एडमिशन करेंगे। जो आपका नाम होगा, डेट ऑफ बर्थ होगा, जो भी आप वहाँ फोटो देंगे वही फोटो वो अपने डायरी पे मेंटेन करेंगे। आपको कोई ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये आपकी समस्या नहीं है, ये बिहार बोर्ड की Website है, आप भली बात ही जानते हैं। सर्वर का जो लोड है एक लिमिटेड ही रहता है बिहार का, लेकिन जब भी अनलिमिटेड जब भी भी लोड पड़ता है किसी भी सर्वर पे वो क्रैश होता ही है। क्रैश होने के बाद कई सारे एरर आते हैं पोर्टल में, आप डालेंगे कुछ और, शो करेगा कुछ और, तो ये सब समस्या है। तो इसको लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति भली भांति अवगत है कि हमारे द्वारा ये गलती होती है। इसको लेकर आपको मौका मिल जाएगा, आप ऑफलाइन भी सुधार करा सकते हैं, ये कोई बड़ी समस्या नहीं है। हमने सारी जानकारी को आपको बताया, फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करिए और आगे हो सकता है कोई अपडेट आए इसको लेकर तो हम आपको इसकी जानकारी आपको अपडेट कर देंगे। बहुत सारे कैंडिडेट को और भी समस्या है, उन सभी समस्या पर हमने video बनाया है। एक video यहाँ पे मिल रहा होगा आपके समस्या के रिगार्डिंग, एक यहाँ पर जाकर आप देख लीजिएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।